एक बार की बात है, एक राजा था, वो बहुत ही दयालु और न्यायप्रिय था। वो सबकी हमेशा सहायता करते थे। वो अपने ने जितनी भी उनकी प्रजा थी, वो सारी प्रजाओं की समस्याओं का समाधान करते थे। वो अक्सर अपनी प्रजाओं से मिलते थे और उनके जो भी तकलीफ रहती थी उन्हें दूर करते थे, उनकी सहायता करते थे। तो ऐसे ही वो एक दिन अपने राज्य में भ्रमण के लिए निकलते हैं और वो ऐसे ही सबसे मिलते रहते हैं। तो रास्ते में क्या होता है, उनके कुर्ते का बटन टूट जाता है। तो जैसे उनके कुर्ते का बटन टूटता है, वो अपने मंत्री से कहते हैं कि जल्दी से किसी दर्जी को बुला दो ताकि वो मेरे कुर्ते का बटन ठीक कर दे। तो मंत्री जैसे ही ये सुनता है, वो उस गाँव में दर्जी की तलाश में लग जाता है। तो जल्दी ही उसे एक दर्जी मिल जाता है। तो वो दर्जी को लेके राजा के सामने आता है। तो राजा उससे कहते हैं कि क्या तुम मेरे कुर्ते का बटन ठीक कर दोगे? तो वो कहता है हाँ हाँ महाराज, क्यों नहीं, मैं अभी कर देता हूँ। तो वो जल्दी से दर्जी अपने थैले से सुई धागा निकालता है और बटन लगा देता है, तुरंत वो काम हो जाता है। तो राजा जो होते हैं वो उससे पूछते हैं कि बताइए अब आपको कितने रुपए देना है इसके। तो वो पहले सोचता है कि कितने रुपए मांगू। वो सोचता है सिर्फ दो रुपए का धागा ही तो लगा है, पर मैंने थोड़ा सा तोड़ के लगाया हूँ, अगर दो रुपए मांग लिया तो राजा जी क्या सोचेंगे, महाराज सोचेंगे कि ये तो मुझसे दो रुपए मांग रहा है, तो ये तो बेचारे गाँव वालों को तो लूटता ही होगा। तो ये सोचकर वो राजा जी से कहता है, महाराज से कहता है कि आपको जो ठीक लगे आप मुझे दे दीजिए। तो महाराज सो, फिर महाराज भी सोच में पड़ जाते हैं अब इसे कितने रुपए दूं। वो सोचते हैं मुझे भी अपनी हैसियत के अनुसार इसे पैसे देना चाहिए, नहीं तो लोग क्या सोचेंगे कि इतना बड़ा राजा और इतने कम पैसे दिए बेचारे दर्जी को। तो वो क्या करते हैं, वो उसे दो गांव का मालिक बना देते हैं। वो कहते हैं कि आज से तुम दो गांव के मालिक हो। अब दर्जी मन ही मन सोचने लगता है कि कहाँ मैं इनसे दो रुपए मांगने वाला था और इन्होंने तो मुझे दो गांव का मालिक बना दिया। तो वैसा ही हमारे जीवन में भी होता है। मतलब हम जैसे हम भगवान से कुछ मांगते हैं तो हम तो अपनी इच्छा के अनुसार, अपनी हैसियत के अनुसार मांगते हैं, लेकिन जो भगवान है वो तो बहुत दयालु है, बहुत बड़े हैं और वो अपने क्षमता के अनुसार हमें देते हैं। इसलिए हमें कभी भी कर्म करना चाहिए, फल की इच्छा नहीं करना चाहिए। जैसे उस दर्जी ने दो रुपए मांगने का सोचा था, पर जब उसने सोच लिया आप अपनी इच्छा से दे दीजिए तो वो दो गांव का मालिक बन गया। वैसे ही आप भी कर्म करते रहिए, क्योंकि जो देने वाला है उसके पास देने की क्षमता है बहुत है, वो अपनी क्षमता के अनुसार आपको बहुत अधिक देंगे जो आप सोच भी नहीं सकते। तो ये गीता में भी श्री कृष्ण ने कहा है ना कि कर्म करते रहो, फल की इच्छा मत करो। तो वही हमको अपनी लाइफ में अप्लाई करते हुए आगे बढ़ना है। हमें कर्म करना है लेकिन फल की इच्छा नहीं करना है।